हेलो दोस्तों, today's question is a bag contains eight white and six red balls. एक बैग में आठ सफ़ेद और छः लाल बॉल हैं। Five balls are drawn randomly, पांच गेंद को निकाला जाता है randomly from the bag. The probability that three or more balls are white, तीन या तीन से अधिक सफ़ेद बॉल होने की प्रोबेबिलिटी हमको पूछा है। तो देखो टोटल नंबर्स ऑफ बॉल कितने हो जाएंगे यहाँ पर, टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितने हो जाएगी, आठ वाइट और सिक्स कितनी है रेड, तो फोर्टीन बॉल हो गई। अब हमको क्या बोल रहा है, पांच रैंडमली निकाला जाता है, तो number of balls, balls drawn कितनी निकाली जाती है, five. Then implies total event कितने हो जाएंगी, पांच बॉल को निकालने के टोटल इवेंट कितने हो जाएंगे, फोर्टीन सी फाइव, कितने हो जाएंगे, फोर्टीन सी फाइव। अब हमको क्या बोल रहा है, तीन या तीन से ज़्यादा बॉल वाइट होने की प्रोबेबिलिटी होता है, तो तीन या तीन से ज़्यादा बॉल सफ़ेद होने की फेवरेबल इवेंट क्या हो जाएंगी, तो फेवरेबल इवेंट, फेवरेबल इवेंट किसके, थ्री और more ball are white. Favourable event कितने हो जाएंगे, तीन या तीन से अधिक बॉल के, ये हो जाएंगे एट सी थ्री, तीन बॉल सफ़ेद होगी तो छः में से दो बॉल क्या होंगी, रेड, या एट में से चार बॉल सफ़ेद होगी तो छः में से एक बॉल क्या होगी, रेड। एट में से पाँचों के पांच सफ़ेद होगी तो छः में से रेड बॉल कितनी होगी, जीरो। ये आ गया। मैं इसको किस प्रकार लिख सकता हूँ, eight C three six C two eight C four, six C one का मान कितना होता है छः और प्लस एट सी फाइव। देखो एक सूत्र होता है इस प्रकार, एन सी आर बराबर होता है N C N minus R. तो इस सूत्र से मैं एट सी फाइव को एट सी थ्री लिख सकता हूँ। एन का मान आठ लेंगे तो एट सी फाइव को क्या लिख सकते हैं, एट सी थ्री। तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगा, एट सी थ्री और six zero, six C zero का मान कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब ये क्या हो गई, हमारे फेवरेबल इवेंट हो गए। अब हमको क्या चाहिए, प्रोबेबिलिटी चाहिए भाई, तीन और तीन से अधिक बार सफ़ेद होने की प्रोबेबिलिटी। Then implies probability, किसकी प्रोबेबिलिटी, थ्री और मोर बाल्स आर वाइट, इसकी प्रोबेबिलिटी चाहिए। ये बराबर क्या हो जाएगी, favourable event upon total event हो जाएगी प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पर देखना eight C three six C two eight C four dot six plus eight C three upon हो जाएगा फोर्टीन। टोटल इवेंट कितने हैं, फोर्टीन सी फाइव। अब इधर देखना, इसको सोल्व करने का तरीका क्या होता है, जो नीचे आर का मान दे रखा है उतना ऊपर वाली संख्या को कम करके गुणा में लिख देते हैं, मतलब eight into seven into six upon one into two into three, इसको आगे की तरफ गुणा करके लिख देते हैं। ऐसे गुणा में आ जाएगा सिक्स इंटू फाइव, दो है तो दो तक उल्टा लिख दिया और नीचे वाले को बढ़ाकर लिख दिया वन इंटू टू। इसी प्रकार ये हो जाएगा eight into seven into six into five upon ये क्या हो जाएगा one into two into three into four, ये हो गया। और प्लस में एट सी थ्री है तो एट सी थ्री का क्या हो जाएगा eight into seven into six upon one into two into three, और नीचे क्या है फोर्टीन, पाँच तक उल्टा लिख देंगे तो चौदह इंटू तेरह इंटू बारह इंटू ग्यारह इंटू दस upon one into two into three into four into five. अब देखो इनको कैंसिल आउट कर लेते हैं, पाँच इंटू चार बीस, बीस तीस साठ, साठ इंटू दो एक सौ बीस हो गए। तो मैं इसको बारह और दस को सीधा कैंसिल आउट कर रहा हूँ, ये हो जाएगा छः से कैंसिल आउट हो जाएगा और ये दो इस तीन हो गया और ये छः इससे गुणा हो जाएगा और सॉरी कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये चार तीन बारह तो इसके गुणा में छः और था, सॉरी छः और था, तो ये छः इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और चार इससे दो से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा तेरह सौ सिक्सटीन अपॉन नीचे आ जाएगा चौदह इंटू तेरह इंटू ग्यारह करेंगे तो दो हज़ार दो, और इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा छः सौ अट्ठावन अपॉन एक हज़ार एक। ये इसकी टोटल क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। Thank you.